नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, हरियाणा में किस भर्ती के लिए सभी कैंडिडेटों को शामिल करने के कोर्ट के आदेश जारी हो गए हैं, उस भर्ती के बारे में भी आपको बताएँगी। इसके अलावा कौन सी नई भर्ती आने वाली है वो जानकारी भी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए साथियों, अब ये भर्ती देख लीजिए। कल विधानसभा सेशन में ये चर्चा हुई है, उसके बाद ये न्यूज़ आई है। हरियाणा में फूड सेफ्टी ऑफिसर के 45 में से 43 पद खाली हैं। प्रतिनियुक्ति आधार पर 16 पद भरे हुए हैं। अब विभाग ने 41 पदों को भरने के लिए मांग हरियाणा लोक सेवा आयोग को भेजी है, यानी कि एचपीएससी को मांग भेज दी गई है। एचपीएससी अब कभी भी ये भर्ती निकाल सकता है। आपको पता होगा, यह जानकारी विधानसभा मानसून सत्र में स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज द्वारा विधायक जगबीर सिंह मलिक के सवाल के जवाब में सदन के पटल पर पेश की गई है। तो साथियों, अब अगर विधानसभा में बात चली है तो इसका मतलब बात में कोई भी कमी नहीं है। इकतालीस पदों की भर्ती के लिए एचपीएससी को भेज दिया गया है। अब बात कर लेते हैं कि कौन सी भर्ती के लिए कोर्ट ने आदेश दिए हैं, वो देख लीजिए। ये देखिए, अन्य सरकारों से मान्यता प्राप्त डिप्लोमा भी वैध, यानी कि अदर स्टेट वालों की बात ये की जा रही है और या अदर स्टेट से जो कैंडिडेट डिप्लोमा करके आया है उसकी बात की जा रही है। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने रेडियोग्राफर व अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन भर्ती को लेकर स्पष्ट किया कि केवल हरियाणा में मौजूद संस्थाओं से डिप्लोमा करने वालों के आवेदन को ही स्वीकार करने का निर्णय गलत है। कोर्ट ने कहा है कि राज्य का मतलब केवल हरियाणा सरकार नहीं होता, बल्कि किसी भी राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त संस्थान से प्राप्त डिप्लोमा वैध है। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने अब इस भर्ती के लिए इस आदेश के अनुरूप नए सिरे से मेरिट सूची तैयार करने का आदेश दिया है, यानी कि नए सिरे से साथियों मेरिट सूची बनाई जाएगी जिसमें सभी कैंडिडेटों को शामिल किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज या अन्य मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। ये देखिए साथियों, याचिका दाखिल करते हुए विजेंद्र व अन्य ने हाईकोर्ट को बताया था कि हरियाणा सरकार ने 2019 में रेडियोग्राफर व अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन के एक सौ सत्तानवे पदों के लिए विज्ञापन मांगा था। इसके लिए शर्त रखी गई थी कि आवेदक के पास रेडियोग्राफर का डिप्लोमा रोहतक मेडिकल कॉलेज या अन्य मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। भर्ती में तो ये शर्त थी। याचिकाकर्ता ने बताया कि उनका आवेदन इस आधार पर खारिज कर दिया गया है कि उनका डिप्लोमा जारी करने वाला संस्थान हरियाणा सरकार से मान्यता प्राप्त नहीं है, यानी कि साथियों उधर स्टेट या उधर संस्थान से मान्यता प्राप्त है हरियाणा सरकार से, वो जो संस्थान है वो मान्यता प्राप्त नहीं है, जिस कारण से उनका आवेदन है वो रद्द कर दिया गया था। ऐसे में हाई कोर्ट ने अब स्पष्ट कर दिया गया है कि कोई भी डिप्लोमा जो राज्य सरकार राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान या राज्य द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय या उच्च शिक्षण संस्थान ने जारी किया हो, वह वैध है। और राज्य का मतलब ये नहीं कि हरियाणा ही राज्य का हो, उधर स्टेट वालों की भी बात इसमें की जा रही है। कोर्ट ने इस मामले में सरकार के आदेश को ध्यान में रखते हुए याचिकाकर्ता के दावे पर विचार करते हुए मेरिट सूची संशोधित करने का आदेश दे दिया है। यानी कि अब इस भर्ती में नए सिरे से मेरिट बनाई जाएगी और सभी कैंडिडेटों को शामिल किया जाएगा। तो यही साथियों न्यूज़ आज आई थी जो आप तक पहुंचानी ज़रूरी थी। ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।